अनुपमा एक दिलचस्प ट्विस्ट एंड टर्न दिखाएँगी। पहले देखा गया था कि वनराज और काव्या अनुज के ऑफ़िस आते हैं, जहाँ अनुपमा को अपने साथ न पाकर वह थोड़ा परेशान हो जाता है। हालाँकि जब अनुपमा उसे खुश करने के लिए आती है तो अनुज के चेहरे पर चमक आ जाती है। अनुपमा को देखकर अनुज नौवें स्थान पर है और उसकी प्रस्तुति का इंतज़ार कर रहा है, जबकि काव्या और वनराज अपनी प्रस्तुति शुरू करते हैं। अनुपमा चुपचाप बैठ जाती है क्योंकि उसे कुछ भी समझ नहीं आता है। फिर भी अनुज अनुपमा और उनके विचारों के बारे में अधिक जानने के लिए बहुत उत्सुक हैं। वनराज काव्या के खत्म होने के बाद अनुज अनुपमा को शुरू करने के लिए कहता है, जबकि वनराज अनुपमा को ताना मारता है क्योंकि वह अच्छी तरह से जानता है कि अनुपा प्रेजेंटेशन नहीं दे सकती। आइए देखें कि यह अनुज कपाड़िया कैसे अनुपमा की वास्तविक क्षमता का रस निकालता है। अनुपमा दिलचस्प ट्विस्ट एंड दिखाएँगी। ऐसा लगता है कि अनुज लीला का कैफ़े में यह देखने के लिए आता है कि उस क्षेत्र में कानूनी समस्या क्या है। हालाँकि वनराज काव्या नहीं बल्कि अनुपमा को अनुज कपाड़िया के स्वागत का मौका मिलता है। अनुपमा अनुज के लिए बहुत प्यार से अपना विशेष थेपला और ढोकला बनाती है और विशेष रूप से उसकी सेवा करती है। अनुज को माँ के बने भोजन का आनंद लेने में खुशी होती है, जहाँ अनुपमा का भोजन अपराजय है। यही वह समय है जब वनराज और काव्या आते हैं और अनुपमा को वनराज की सेवा करते देख वे हैरान रह जाते हैं। राखी भी अपनी एंट्री करती है और वनराज को ताना मारती है कि एक समय वनराज एक ही भोजन का आनंद लेता था और अब अनुज के आनंद लेने का समय आ गया है। वनराज गुस्से में है जबकि राखी मुस्कुरा रही है। देखना दिलचस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है।